आज के इस वीडियो में हम PPS Lecture Math 2020 के पेपर में Vector Spaces और Linear Transformations में से जो Questions आए थे उनको आज हम डिस्किस करेंगे Question Number First है हमारे पास Let V be a Vector Space then V has options आपको गिवन है Unique Bases, Many Bases, Two Bases या None of These ठीक है अब आपको गिवन क्या है कि आपके बास एक Vector Space है V ठीक है सरफ यह चीज आपको बताएगी है कि एक Vector Space V की Bases के बारे में आपसे पूछा गया है कि उसके जो Bases होती है वो Unique Bases होती है कई सारी Bases होती है या सरफ दो Bases होती है या इन में से कोई भी Option जो है वो Correct नहीं है तो क्या है कि आपके पास जो एक Vector Space V है ठीक है उसकी Bases, Bases क्या होता है Bases आपके पास अगर हम Bases की Definition को पहले देख लें तो Bases हमारे पास क्या होता है कि Collection of Vector या हम कह सकते है कि ऐसे Vector's का Set जो के Set of All Vector's कौन से Vector's का Set जिन पर दो Conditions आपके पास Satisfy होती हों ठीक है एक Condition क्या है कि उन तमाम Vector's का Set जो के Linearly Independent है ठीक है आपस में क्या हों सारे के सारे Vector's Linearly Independent हों और Second Condition अपके पास क्या होती है कि वो तमाम Vector's जो है वो Vector Space V को Span करते हों ठीक है यानि कि हम दूसरी जो Condition है क्या कह सकते है कि Vector's Span V Vector Space V V को Span करते हों इसका मतलब क्या है कि हम V के किसी भी Vector को उन Vector's के Linear combination में लिख सके ठीक है यह दोनों Condition जब सैटिस्फाइ हों तो उन तमाम Vector's का Set जो है वो क्या बनाता है Vector Space V की Bases बनाता है ठीक है तो अब क्या है क्या है क्या है क्या क्या आपसे पुछा गया है कि अगर हम कोई भी Vector Space V लें तो वेक्टर स्पेस V की हमारे पस सिर्फ एक ही Bases आए ठीक है स्पोस कर लें कि आपकी पास एक सर ज्यादा Bases आजाती है जैसे कि अगर आपकी पास एक BASE हम भी 1 नाम दे रहें एक BASE अगर आपकी पास आई है V1 V2 V3 ठीक है एक BASE आपकी आपकी एक BASE ली है उस BASE में आपकी पास सरफ 3 ही ELEMENTS है ठीक है और यानिके 3 Vector है कौन से 3 Vector है यह 3 Vector है ठीक है अब स्पोस करें कि हम एक और BASE लेते हैं V2 इस BASE में अगर आपकी पास ELEMENTS हैं V1 V2 ठीक है एक और जो ELEMENTS हमने लिया है V3 ने लिया V यह V3 ELEMENT है एक ELEMENT हमने लिया है V4 ठीक है स्पोस किया है ठीक है हम कोई arbitrary BASE ले रहे है तो हमने एक BASE ली है वो यह है कि उसके अंदर यह 3 Vector है कौन कौन से एक V1 Vector है कोई specific यह Vector होंगे ठीक है तो दूसरी BASE जो हमने लिया है उसमें आपकी पास यह 3 Vector है कि एक V1 Vector है यानिके एक तो यह वह वह दूसरा Vector जो हमने लिया है वो यह वला ले लिया लेकिन जो 3 Vector लिया है वो different लिया है ठीक है अब क्या मतलब है इसका कि यह दोनों BASE क्या है different है ठीक हो गया तो unique BASE कभ होगी युनिक तब होगी जब आपके पास यह जो दोनों BASE के elements है यह different ना हो बलकि क्या हो सेम हो ठीक तब हम कहेंगे कि जो वेक्टर स्पेस वी है उसकी बेस क्या है यूनीक है लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आपके पर जो बेसिज में एलेमेंट्स हाएं वह सेम ही एलेमेंट्स हो यानिके बेस वह यूनीक हो आपको कोई ऐसी दूसरी जो क्लेक्शन है साट ओफ एक्टर्स हो तो इसका यह मतलब है कि आपके पास जो बेसिज होती है वह यूनीक नहीं होती कभी भी यानिक आपके पास जो बेसिज वेक्टर्स हैं ठीक है बेसिज के अंदर जो वेक्टर्स हैं आपके पास वह उनके लिए आपके पास यह च्वाइस होती है कि वह डिफेंट होते है ठीक है यानि कि आप ऐसे कह सकते हैं कि यहां पर मैं प्रॉपर इसका लिख रही है अंसर कि आपके पर च्वाइस ओफ बेसिज वेक्टर्ष ती च्वाइस ओफ बेसिज वेक्टर्ष फॉर ए गिवन वेक्टर स्पेस इस नौट यूनीक ठीक है कभी भी आपके पास जो एक वेक्टर स्पेस वी है ठीक है उसकी बेस कभी भी बेसिस कभी भी यूनीक नहीं होती ठीक है यानि कि आपको इस तरह के कैई सारे सेट्स मिल जाते हैं जिनमें आपके पस क्या है डिफेंट आपके पस वेक्टर्ष जो ह है वो मौजूद होते हैं लेकिन एक चीज़ यहां पर important है वो क्या है कि जो basis के अंदर ठीक है एक collection आपने लिए वेक्टर की जो तादाद होती है वो unique होती है अगर आपके पास यह basis है इसके अंदर तीन element है ठीक है तो एक आप थाने वेक्टर स्पेस की कोई और basis लिए है यहां पर इसलिए थाहां इसलिए थाहां अपर नोड़ करें तो थादाद है अगर काई वेक्पर वीक्टर्स हां होती है वह elements होते हैं उतनी ही उस vector space की dimension होती है ठीक है अगर आपको vector space की dimension पहले से पता हो जैसे आपको अगर आपके पास एक vector space है r cube ठीक है तो इस vector space की dimension क्या होगी 3 होगे ठीक है अगर dimension आपको पहले से पता है तो आप उस set के जो basis है Basis के अंदर elements की तादाद बता सकते है ठीक है यनिक अगर यह आपके पस आ रहे है Gust space तो इसकी basis में कितने elements होँगे है इसकी basis में 3 elements होँगे इसी धरा अगर आपके पस इस बेसिज में elements के इताधाद आपको पता है ठीक है तो आप है और हैंसे आप dimension भी बता सकती है ठीक हो गया तो यहां पर किया है कि चोईस जो आपके पस basis vectors की है वो unique नहीं होती ठीक है आपके पास एक वेक्टर स्पेस जो है वो एक सज्ञी बना सकती है ठीक है is not unique but important point है यह आपके पास कि यह जो number of vectors है number of basis vectors is unique ठीक हो गया एक basis जो है जितनी भी basis होंगे एक वेक्टर स्पेस वी की उन तमाम basis में जो elements की दादाद है वो unique होती है ठीक है अगर किसी एक basis में 4 elements है तो दूसरी vector space की जो उस vector space की जो दूसरी basis है उसमें भी चार ही elements होंगे ठीक हो गया तो हमारे पस पहला option correct नहीं है ठीक है कभी भी vector space वी की जो basis है वो unique नहीं होती है अगर हम c option देखें तो c option में आपके पास क्या है कि two basis होती है एक vector space वी की दो basis होती है तो आपके पस जो c option है ये भी correct option नहीं है ठीक है कि कभी भी हमें नहीं पता कि किसी basis की दो basis हैं किसी vector space की दो basis हैं तीन basis हैं या चार basis हैं तो ये आपके पस c option भी correct option नहीं है ठीक है तो इन options में से आपके पस जो correct option है वो है B option कि many basis ठीक है, एक vector space V जो है वो ला तादाद basis बना सकता है, ठीक है, बेशमार basis बना सकता है, लेकिन उन basis में जो elements की तादाद है, वो हमेशा fix होती है, ठीक है, तो आपके पस जो correct option है इस तरह से वो है B, कि एक जो vector space V है, has many basis ठीक है, question number 2 है, if L, M, and N are subspaces of vector space V such that M is subset of L, या आप कह सकते हैं कि M is subspace of L, then which option is correct ठीक है, options आपको given है कि L intersection M plus N equal to L intersection M plus L intersection N, second option L intersection M plus N equal to M plus L intersection N, third option L union M plus N equal to L union M plus L union N और last option है आपके पास, both A and B are correct, ठीक है A and B, ये दोनों correct है तो देखे, इसके लिए हमारे पास एक theorem है, ठीक है, इसका जो answer है, वो हमें theorem से आसानी से मिल जाएगा, theorem है आपके पास if L M N are three subspaces of vector space three subspaces of vector space V V such that किस तरह से, कि M is subset of L then result हमके पास क्या होता है, कि L intersection M plus N equal to L intersection M plus L intersection N ठीक है, और ये equal होता है M plus L intersection N ठीक है, तो ये आपके पास theorem की statement है इस vector spaces ने से जो भी questions आई होए थे, mostly जो है, वो सब के पास theorem ये है, ठीक है, तो यहां से देखिए कि आपके पास जो अगर एक तीन vector spaces है, तीन sub spaces है, एक vector space V की कि इस तरह से कि आपके पास उन दो जो है, sub spaces में आपके पास ये relation होल्ड करता है, ठीक है, कि M जो है, वो एक sub space है, L की, तो correct आपके पास क्या है, result आपके पास ये है, कि L intersection M plus N ये इसके भी बराबर होता है, और L intersection M plus N जो है, वो इसके भी बराबर होता है, ठीक है, तो यहां पर options में अगर आप देखें, तो कौन सा option correct है, तो यहां से आपको नज़रा रहा है कि L intersection M plus N इसके बराबर है, ठीक है, इसके बराबर है, और second option आपके पास ये है, कि यही चीज़ जो है, वो इस result के भी बराबर है, ठीक है, तो इस तरह से आपके पास correct option क्या हो जाएगा, correct option आपके पास ये होगा, कि दोनो जो हैं, वो A और B, दोनो correct है, ठीक है, तो option D आपके पास क्या है, correct option है, ठीक हो गया, next question है, let W be a subspace of finite dimensional vector space V, then dimension of V over F equal to, ठीक है, अब आप से क्या कहा गया है, कि जो W है, एक finite dimensional vector space है V, उसकी subspace है W, ठीक है, और आपको dimension किसकी बतानी है, V over W की आपको dimension बतानी है, ठीक है, again आपके पास ये एक theorem की statement है, theorem आपके पास क्या है, theorem की statement मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, let W be a subspace of, W be a subspace of finite dimensional vector space V, then dimension of V over W occupus equal होती है, dimension of V minus dimension of W, ठीक है, तो यहाँ से आप देख लेएं कि आपके पास कौन सा option यहाँ से correct होगा, कि आपको option given है dimension V plus dimension W, second option है dimension V minus dimension W, dimension of V minus W, तो theorem की statement से clear है कि आपके पास कौन सा option correct है, option B आपके पास correct option है, कि dimension of V over W equal होती है, dimension of V minus dimension of W के, next question number 4, if S1 and S2 are subsets of vector space V and L of S1 is linear span of S1, यहाँ पर आपके पास statement क्या है, कि आपको एक vector space V के दो subsets दिये गए है, S1 और S2, ठीक है, कोई भी subsets हैं दो, और L of S1 जो है कि इसको denote करता है, L of S1 denote करता है linear span of S1 को, ठीक है, यहाँ कि linear span of S1 के क्या मतलब है, कि आपके पास जो S1 के elements हैं, वो linear combination है, किसके vector space V के vector के, ठीक है, then आपके पास option चाहर यह है, कि L of S1 plus union S2 equal to L of S1 plus L of S2, ठीक है, second option है linear span of, linear span of S1, ठीक है, एक linear span आपने लिए, again उसका जो है, वो spanning set find out किया, तो आपके पास, क्या answer है, L of S1, ठीक है, C option है, both A and B, यानि कि आपके पास यह दोनों option correct है, और D option आपके पास क्या है, कि none of these, इन में से कोई भी correct नहीं है, अब यह भी आपके पास क्या है, एक theorem की statement है, ठीक है, तो theorem complete theorem क्या है, वो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ, theorem आपके पास है, if S1 and S2, S1 and S2 are subsets of vector space V, of vector space V, then, और आपके पता है, कि जो L of S1 है, यह किसको denote करता है, linear span of S1 को denote करता है, ठीक है, theorem आपके पास क्या है, कि अगर S1 और S2 दो subsets हैं, vector space V के, then आपके पास, एक result होता है, कि अगर S1 subset है, S2 का, तो linear span of S1 भी subset होगा, linear span of S2 का, ठीक है, एक result यह होता है, second result इससे क्या होदा आपके पास, कि linear span of S1 union S2, यह equal होता है, linear span of S1 plus linear span of S2 के, third result आपके पास होता है, linear span of S1 equal होता है, linear span of S1 के, ठीक हो गया, क्या है, आपके पास, कि theorem यह है, कि S1 और S2 आपके पास, vector space V के, दो subsets हैं, तो यह तीन result आपके पास hold करते हैं, ठीक है, तो इन में से आपके वो दो result अगर आप देखें, तो options में आपको दो result दिये गी हैं, ठीक है, दो result आपके पास कौन कौन से हैं, कि linear span of S1 union S2, यह किस के बराबर है, linear span of S1 plus linear span of S2 के, ठीक हो गया, और second आपके पास क्या है, कि linear span of linear span of S1, यह बराबर है, linear span of S1 के, तो यह दोनों option जो हैं, वो, दोनों आपके पास जो results हैं, यह आपको options में दिये गए हैं, ठीक है, और आपको तीसरा option यह दिया गया है, कि both A and B are correct, तो आपके पस क्या है, कि C option correct हो जाएगा, ठीक है, तो C option आपके पस, यहनि कि दोनों results जो हैं, वो true है, theorem से आप देख सकते हैं, ठीक हो गया, ओके, last question है माई पास, let T from V to U be a linear transformation, then V over kernel of T is isomorphic to, option आपको given है, V, V के isomorphic होगा, T of V के isomorphic होगा, T of U के isomorphic होगा, या identity के isomorphic होगा, ठीक है, अब isomorphism के लिए, हमारे पस, definition हमें एक देखनी पड़ेगी, definition हमारे पस क्या है, कि एक linear transformation, जो के यहां पर define की ही है, हम यही transformation ले ले लेते हैं, ठीक है, a linear transformation, T from V to U is called, one one, if, इसको हम one one बोलते हैं, दूसरा क्या बोलते हैं कि, injective, ठीक है, एक linear transformation one one होगी, या injective होगी, if and only if, if and only if, for all, दो elements अगर हम ले इस set में से, V1, V2 belong to V, and, second condition आपके पस क्या है, कि दोनों elements different होने चाहिए, ठीक है, V1 equal नहीं है, V2 के, then, T of V1 not equal to T of V2, ठीक है, यानि कि, एक transformation linear transformation आपके पस T from V to U, one one कब होती है, जब आपके पस, इस set में से, आप दो elements लें, V1, V2 जो के different element है, distinct हैं, दोनो, V1 और V2 equal नहीं है, then, आपके पस, अगर उन दोनो elements पे, आप transformation अप्लाई करते हैं, तो उनकी transformation जए हो भी equal नहीं आती, ठीक है, ये दूसरे इलफाज में आप ये भी कह सेते हैं, कि अगर आपके पस, दोनो elements, equivalently, आपके, क्या सकते हैं, कि अगर आपके पस, दोनो elements equal है, V1 equal है, V2 के, it implies that, उनकी जो transformation है, transformation of V1, ये भी equal होगी, transformation of V2 के, ठीक है, अगर ये condition satisfy होती हो, देन, आप क्या कहते हैं, कि transformation आपके पस, क्या है, 1, 1 है, second definition आपके पस है, on to की, ये transformation T from V to U, on to कब कहलाईगी, जब T is called an on to transformation, if R of T equal to U, ठीक है, अब ये आपके पस R of T क्या है, range of transformation, ठीक है, और range of transformation, जए है, इसके elements, किस पर map होने चाहिए, किस set पर map होने चाहिए, second set पर, ठीक है, देन, हम क्या कहते हैं, अगर इस transformation की, जो range है, वो क्या है, second set आपके पस U है, U के बराबर आए, देन, हम क्या कहते हैं, कि T जो है, अगर इसके पस क्या है, आईसो मॉर्फिजम यह है, कि अगर एक transformation, one one भी हो, और on two भी हो, देन, वो transformation, जै है, वो isomorphism, कहलाती है, ठीक है, इस linear transformation, that is, both, one one, that is, both, one one, and on two, is called, an isomorphism, is called an isomorphism, ठीक है, linear transformation, isomorphism कब कहलाती है, जब वो one one भी हो, और on two भी हो, ठीक है, देन, वो क्या कहलाती है, isomorphism कहलाती है, अब देखिए, यहां पर हमें, किसका पूछा गया है, V over kernel of T कहा, ठीक है, अगर आप options पर गहर करें, तो options आपको given है, V, T of V, T of U, या E, ठीक है, तो इन options से, हमें एक चीज़ क्लियर हो रही है, कि हमें first condition का नहीं पूछा गया, ठीक है, इन options को, यहां से हमें choose करने के लिए, कि हमारे पस कौन सा option, correct option होगा, हमें one one पर गौर करना, नहीं करना, बलके हमें चाहिए on to, हम on to पर देखेंगे, कि हमारे पस on to की condition क्या है, on to की condition आपके पस यह होती है, कि जब range जो है, उस transformation की जो range है, वो आपके पस किस के बराबर है, second जो आपके पस transformation, second set जो है, यू, उसके बराबर है, ठीक है, आपके पस क्या कहलाती है, कि यह जो transformation है, यह on to transformation है, ठीक है, आप हमारे पस theorem है, ठीक है, theorem क्या है, अगर एक transformation T, ठीक है, यहां बर मैं theorem की statement लिखती हूँ, let, T आपके पस है, एक linear transformation, T from, जो आपको given है, V to U, ठीक है, T from V to U, be linear transformation, then, theorem आपके पस क्या होता है, कि जो V over kernel of T है, ठीक है, इस transformation का जो kernel है, यह isomorphic होता है, किस के range of T के, ठीक हो गया, V over kernel of T, अगर आप इस पे, जो है, मैपिंग डिफाइन करें, ठीक है, तो यह मैपिंग जो है, किस के isomorphic होगी, range of T के isomorphic होगी, ठीक होगया, अब देखें, यहां पर आप तो V over kernel of T isomorphic है, किस के V, आपको options में range of T, तो कहीं भी नजर नहीं आरा, ठीक है, लेकिन जो range of T है, वो किस के बराबर होगी, अब यह जो isomorphic कब होगी, अब यह आईसो मॉर्फिक तो है, ठीक है, आईसो मॉर्फिक है, इससे आपको क्या पता चल रहा है, कि यह transformation जो है, T, वो on to transformation है, ठीक है, अगर on to transformation है, तो यह range किस के बराबर होगी, second set के बराबर होगी, ठीक है, यही आपको definition में गिवन है, कि T, वो on to transformation कब होगी, जब उसकी range बराबर हो, इस set के, दूसरे set के, यू के, ठीक है, तो अब आप से यही पूचा गया है, कि V over kernel of T, किस के आईसो मॉर्फिक है, यह theorem से हमें यह पता चलता है, कि V over kernel of T, यह आईसो मॉर्फिक होता है, range of T, ठीक है, लेकिन option में आपको range of T नहीं दिया गया, range of T किस के बराबर होगा, यह आपको पता चलेगा, definition से, कि range of T हमेशा किस के बराबर होता है, जब T वो on to transformation होती है, तो वो बराबर होता है, second set U के, यह आपके पस किस के बराबर है, U के बराबर है, ठीक है, अगर हम यहां पर दूसरी चीज़ क्या है, कि अब आपको options में, ना तो range of T दिया गया है, ना ही U दिया गया है, ठीक है, तो अब कैसे चूज़ करेंगे, यहां से कौन सा option, आपके पस correct option आ रहा है, तो अगर आप देखें, range of T जो है, यह U किस के बराबर होगा, U आपके पास, T of V के बराबर भी तो होगा, ठीक है, कि V जो है, उस पर अगर आप transformation apply करते हैं, तो आपके पस, जो यह element होगा, T of V, यह किस को belong करेगा, second element, जो है आपके पास, second set U को belong करेगा, ठीक है, यहनि कि अगर आप पहले set पे mapping, जो है, वो apply करते हैं, transformation apply करते हैं, तो उसका जो answer होता है, यह जो आपके पस element आता है, वो किस set को belong करता है, उस second set को belong करता है, ठीक है, यहनि कि अब आपके पास, जो range of T है, वो U के बराबर है, और U किस के बराबर है, T of V के बराबर है, ठीक है, तो इसको हम, आप directly भी इसको लिख सकते हैं, कि range of T is equal to T of V, ठीक है, अगर आप चाहें तो आप इसको U लिख सकते हैं, B option जो है, वो correct option हो जाएगा, ठीक हो गया,